सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। पहला प्रश्न आपसे पूछ रहे हैं, वर्ल्ड हीमोफीलिया डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 17 अप्रैल को। और इसकी थीम क्या रही? सभी के लिए एक्सेस पार्टनरशिप नीति प्रगति। और बताइए साइक्लोपियन दीवार किस राज्य में है? तो आंसर होगा बिहार में। बिहार में नालंदा के राजगीर की पहाड़ियों पर है ये, 40 किलोमीटर लंबी और 4 मीटर ऊंची है। और इसका निर्माण क्यों किया गया था? मगध साम्राज्य की सुरक्षा के लिए। और अभी ये न्यूज़ में क्यों था? बिहार सरकार ने इसको यूनेस्को में शामिल करने के लिए प्रस्ताव भेजा था। बताओ आईपीएल इतिहास में रिटायर्ड आउट होने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए? तो आंसर होगा रविचंद्रन अश्विन, ये राजस्थान रॉयल्स के हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हनुमान जी की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया था, कहाँ पे? गुजरात के मोरबी में। अब बताओ किस राज्य ने 14 अप्रैल को अंबेडकर जी की जयंती को समानता दिवस के रूप में घोषित किया? तो आंसर होगा Tamil Nadu. The boy who wrote a constitution नाम की बुक को किसने लिखा? राजेश तलवार ने। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर प्रधानमंत्री म्यूजियम का उद्घाटन किया? नई दिल्ली में। बताओ विश्व कला दिवस वर्ल्ड आर्ट डे कब मनाया जाता है? 15 अप्रैल को। और 2023 में कौन सा देश street child cricket world cup की मेजबानी करेगा? भारत करेगा। अच्छा, बच्चों से याद आएगा आपको, वीर बाल दिवस हम मनाएंगे अब 26 दिसंबर से। बाकी एक वर्ल्ड चिल्ड्रन डे तो आप मनाते ही हो 20 नवंबर को। फिर बताइए किस देश ने दुनिया के पहले एंटी मिसाइल लेजर सिस्टम का भी सफल परीक्षण किया? इजराइल ने किया था और इसे नाम दिया था आयरन बीम। और हाँ गाइज, आप लोगों के लिए एक आवश्यक सूचना, अभी आने वाले 8 मई को आप लोगों का एक टेस्ट लिया जाएगा और ये जो टेस्ट होगा ये बिल्कुल फ्री होगा, जिसमें आप पता कर पाएंगे कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, एक्चुअल में कितना आपको आता है ये तो एनालिसिस ही कर पाओगे आप टेस्ट लगा करके ही। लाइव रैंकिंग भी आपको मिलेगी, उस रैंकिंग में आप देख पाओगे कि आपके जो साथी हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो भी वो टेस्ट देंगे वहां पे आप कहाँ स्टैंड कर पा रहे हो। और इतना ही नहीं, साथ में 1 करोड़ रुपए तक की स्कॉलरशिप भी आप जीत पाओगे। तो अनअकैडमी के जो टॉप एडुकेटर्स हैं वो आपके लिए क्वेश्चंस तैयार करेंगे, बिल्कुल एग्जाम पैटर्न की तरह क्वेश्चन पेपर सेट होगा। और खास बात यह है कि टेस्ट देने के बाद हर क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन भी आपको मिल सकेगा, ताकि आपको किसी तरह की परेशानी ना हो। तो टेस्ट का टाइम आपको याद रखना है सुबह 10 बजे 8 मई को। तो जब तक आप अपने आप को एनरोल कर लो, ताकि उस दिन आपको रिमाइंडर आ जाएगा कि हाँ टेस्ट देना है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और टेस्ट को फ्री में देने के लिए कोड आपसे मांगेगा, तो कोड याद रखना CRACK EXAM 10, ये टाइप कर देना, आपका फ्री में एनरोल हो जाएगा। और देखो, अगर आप तैयारी कर रहे हो वास्तव में तो टाइम टू टाइम टेस्ट देना आपको जरूर चाहिए। और ये जो फ्री के टेस्ट मैं आपको बता रहा हूँ उसका फायदा कम से कम आप जरूर उठाएं। पेड वाले नहीं ले सकते हो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन फ्री वाले तो जरूर लो। जब भी भविष्य में इस तरह के फ्री टेस्ट होंगे तो मैं आपको बता दिया करूंगा, तो उसका बेनिफिट आप जरूर उठाना। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कोड याद रखना CRACK EXAM 10। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए वर्ल्ड किडनी डे कब मनाया गया? 10 मार्च को। एक्चुअल में मार्च के दूसरे गुरुवार को ये मनाया जाता है, तो इस बार हमने 10 मार्च को मनाया। थीम क्या रही? Kidney health for all. फिर बताइए अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया? याद रखना इसको पाई डे भी बोलते हैं, और पाई की वैल्यू क्या होती है? 3.14। तो यहाँ से आंसर कर दोगे आप 3.14, 14 मतलब 14 तारीख और 3 मतलब तीसरा महीना, 14 मार्च को। थीम थी इसकी मैथमेटिक्स यूनाइट्स। वैसे नेशनल मैथमेटिक्स डे भी होता है जो 22 दिसंबर को मनाते हैं। चलो मुझे बताओ, गणित के क्षेत्र में दिया जाने वाला एक पुरस्कार है रामानुजन पुरस्कार, किसको मिला अभी? नीना गुप्ता को। और एबल पुरस्कार, गणित का नोबेल पुरस्कार इसको माना जाता है, ये किसको मिला? डेनिस पॉर्नेल सुलिवन को। अच्छा बताइए नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्य दिवस, international day of action for river कब मनाया गया? 14 मार्च को। थीम थी जैव विविधता के लिए नदियों का महत्व, the importance of rivers for biodiversity. विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, ये 15 मार्च को मनाया। क्या थीम रही? Fair digital finance. बाकी राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस ये हमने 16 मार्च को मनाया। इसकी थीम क्या है? Vaccine work for all. Islamophobia का मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये होता है 15 मार्च को। आयुध निर्माण दिवस, ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज डे 18 मार्च को। और एक Current Affairs का प्रश्न बन जाएगा आपका यहाँ से कि ऑर्डिनेंस डायरेक्टरेट के पहले डायरेक्टर जनरल कौन बने, तो ये बने ई आर शेख। अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस 20 मार्च को मनाया जाता है। थीम क्या रही? शांत रहो, समझदार रहो और दयालु हो, keep calm, stay wise and be kind. आपको याद है यूनाइटेड नेशन ने अभी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जारी की थी, उसमें भारत 136 नंबर पे था और टॉप पे था फिनलैंड। बताओ ग्लोबल रिसाइकलिंग डे ये मनाया हमने 18 मार्च को, थीम थी रिसाइकलिंग फ्रेटर्निटी। अब पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। अच्छा बताइए, यूनेस्को ने किस शहर की दुर्गा पूजा को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता दी, यानी कि इंटेंजिबल साइट जिसे हम बोलते हैं, तो ये कहाँ की है दुर्गा पूजा? कोलकाता की। और इसी के साथ अब भारत में टोटल कितनी अमूर्त धरोहरें हो गई है? 14 हो गई हैं। और मूर्त धरोहरें कितनी है, टेंजिबल साइट्स कितनी है जो आप बोलते हो कि यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल कितने हैं भारत में? 40 है। 40वें नंबर का कौन सा है? धोलावीरा है, गुजरात में है ये। उससे पहले 39 नंबर का था रामप्पा मंदिर जो कि है तेलंगाना में। बताइए इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का सातवां संस्करण कहाँ पे शुरू हुआ था? तो गोवा के कैपिटल पणजी में। अब बताइए इंडियाज एशियंट लीगेसी नाम की बुक को किसने लिखा? रेखा चौधरी ने।
और निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा बना था? माल्टा। माल्टा की कैपिटल वलेटा होती है, करेंसी यूरो है। और इसके अलावा याद रखना, लेबनान ने औषधीय उपयोग के लिए भांग की खेती को अभी लीगल कर दिया है। फिर बताइए किस राज्य को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा राजस्थान को। और चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो मनोज मुकुंद नरवणे को। आप जानते हो अभी तक ये हमारे आर्मी चीफ थे, लेकिन अब ये रिटायर्ड हो गए और इनकी जगह नए आर्मी चीफ कौन आ गए? ट्वेंटी नाइन्थ नंबर के मनोज पांडे आ गए। फिर बताइए प्राइड प्रेजुडिस पुंडित्री नाम की बुक को किसने लिखा? डॉक्टर शशि थरूर ने। Mission Shakti living lab launch करने के लिए United Nation Capital Development Fund के साथ किसने समझौता किया था? उड़ीसा ने। और ये जो मैंने आपको बोला ना United Nation Capital Development Fund, जिसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, इसके सीईओ प्रीति सिन्हा है। बताइए किस राज्य के अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य को इको सेंसिटिव जोन अभी घोषित किया गया था? बेसिकली ये पूछ रहे हैं आपसे कि ये अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? उत्तराखंड में, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। अब बताइए टाइम मैगजीन ने किसे वर्ष 2021 एथलीट ऑफ the year चुना? सिमोन बाइल्स को, यूएसए की जिम्नास्टिक हैं ये। और अभी Times person of the year किसे चुना गया था? एलन मस्क को चुना गया था। किसे global entrepreneur of the year award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा कुमार मंगलम बिड़ला को। यह अवार्ड पाने वाले ये पहले भारतीय उद्योगपति बने थे। बताओ किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया था अभी? अच्छा बताओ लद्दाख का पहला एफएम रेडियो स्टेशन कहाँ पे लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा लेह में। और लड़कियों की शादी की उम्र को 18 वर्ष से बढ़ाकर कितने वर्ष किया गया? तो आंसर होगा 21 वर्ष। चार रनवे वाला देश का पहला हवाई अड्डा कौन सा है? इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली में। सेबी के द्वारा बनाई गई अलर्ट समिति का अध्यक्ष बनाया गया माधवी पुरी बुच को, जो अभी सेबी की पहली महिला अध्यक्ष भी बनी है। सेबी का हेडक्वार्टर है मुंबई में। और यहाँ पे अलर्ट का मतलब क्या हो गया? Advisory committee for leveraging regulatory and technology solutions. अच्छा, किस एफ वन ड्राइवर को नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया था? तो आपको याद होगा लुइस हैमिल्टन को। ये ब्रिटेन के एफ वन ड्राइवर हैं, मर्सिडीज की गाड़ी चलाते हैं। अच्छा बताइए 2022 में महिला अंडर 18 और under 19 South Asian Football Federation Championship की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा भारत। और 2021 में जो South Asian Football Federation Championship हुई थी मालदीव में, उसको भारत ने जीता था नेपाल को हरा करके। टीवीएस मोटर ने इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने के लिए किसके साथ समझौता किया? बीएमडब्ल्यू मोटर रॉड के साथ। टीवीएस मोटर, इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई में, संस्थापक हैं टीवी सुंदरम। अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे।
अच्छा बताइए, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक क्या है? भारत 150 नंबर पर है और टॉप पे इसमें नॉर्वे है। और इस इंडेक्स को कौन जारी करता है? Reporters without border. अच्छा बताइए, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का जो अभी दूसरा संस्करण हुआ था कर्नाटक बंगलुरु में, जिसका मैस्कॉट शुभंकर वीरा था, उसमें टॉप पे कौन सी यूनिवर्सिटी रही? जैन यूनिवर्सिटी, ये कर्नाटक की है। इसने टोटल 20 गोल्ड जीते थे। अगला है पिचहत्तरवीं संतोष ट्रॉफी राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता 2021-22 का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा केरल ने जीता है। किसको हराया? पश्चिम बंगाल को हराया। केरल का इस तरह से ये सातवां खिताब है। याद रखना, संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है? फुटबॉल से। फिर बताइए किस राज्य में मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की गई? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ में। इस योजना में क्या होगा? छत्तीसगढ़ के निवासी अपने घर पर लगभग 100 सार्वजनिक सेवाओं का लाभ उठा सकेंगे। फिर बताइए दुनिया का पहला टैक्सी फ्लाइंग एयरपोर्ट जिसका नाम है अर्बन एयर वन वर्टिपोर्ट, ये कहाँ पे बनाया गया? तो आंसर होगा इंग्लैंड में। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 3 मई को। क्या थीम है? जर्नलिज्म अंडर। अच्छा फिर बताइए विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 3 मई को। थीम क्या है? Journalism under digital siege, digital घेराबंदी के तहत पत्रकारिता। अब बताइए कॉर्बेट टाइगर रिजर्व जो कि उत्तराखंड में है, इसके नए निदेशक कौन बने? नरेश कुमार। दुनिया की सबसे बड़ी क्राइस्ट स्टेचू ये कहाँ पे बनकर तैयार हुई? ब्राजील में। इसका नाम है क्राइस्ट द प्रोटेक्टर। इसकी ऊंचाई है 43 मीटर। सेवन वंडर में जो एक स्टेचू है ना, जो ईसा मसीह की स्टेचू है ब्राजील में, आपको याद होगा, जिसे क्राइस्ट द रेडिमर कहा जाता है, ये उससे भी ऊंची है। अच्छा बताओ पूर्वोत्तर भारत की पहली गाय एम्बुलेंस सेवा कहाँ पे शुरू की गई? असम में, असम के डिब्रूगढ़ में। और देश का सोवा यूनिकॉर्न कौन सा बन गया है? नियो बैंक ओपन बन गया है, जिसका मार्केट कैप, और यूनिकॉर्न मतलब समझते हो ना, वो कंपनी जिसका मार्केट कैप एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा हो गया हो। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।